वैसे तो आपने कई बार खाई होंगी सुरन ओल की बिना गार्लिक वाली सब्जी, बट आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बिना उबाले बिना Fry किए surankigrevywalisabzi तरकारी, जिसे देखकर आप एक बार ज़रूर बनाना चाहोगे। तो चलिए देर किस बात की है, बनाते हैं। बट उससे पहले NAMASKAR, मैं हूं Khushbu Kanoujia और मैं अपने चैनल GharKaZaikaWithKhushbu में आपका स्वागत करती हूं। Video अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे एक लाइक और मेरे चैनल को SABSCRIBE करना तो बिल्कुल भी मत भूलिए। तो चलिए बनाते हैं आज की इस रेसिपी। तो सबसे पहले हम एक बर्तन लेंगे और उसे गर्म होने देंगे। और मैंने ऑलरेडी पहले से ही सुरन ओल को स्लाइस में कट कर लिया है। तो देखिए मैंने इसे इस तरह से थोड़ा मोटा थोड़ा पतला स्लाइस में कट कर लिया है। अगर आपको सुरन काटने में खुजली होती है तो आप हाथ में ऑयल और थोड़ा सा नमक लगाकर इसे कट करिएगा, जिससे आपके हाथों में जलन या खुजलीपन नहीं होगा। आप इसे एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा या फिर सूखी ओल लीजिएगा। जब पैन गर्म हो जाए तब हम इसमें ऐड करेंगे सरसों का तेल। सरको सरसों का तेल में एक ख़ास झाग बनता है और इसीलिए सरसों का तेल बहुत ही स्वादिष्ट लगता है खाने में। तो तेल को हम चारों साइड से फैला लेंगे ताकि ये चारों तरफ से गर्म हो जाए। और जब तेल गर्म हो जाए तब हम इसमें छौंक लगाएंगे। छौंक इसे आम भाषा में तड़का भी कहा जाता है, बघार भी कहा जाता है, लेकिन बिहारी लोग इसे छौंक ही कहते हैं। जब छौंक भी गर्म हो जाए तब हम इसमें ऐड करेंगे कटा हुआ सुरन और इसे हम कुक करेंगे। आपको लग रहा होगा कि तेल कुछ ज़्यादा है, बट तेल ज़्यादा नहीं है। आप वीडियो को देखिए, ये तेल को आसानी से एब्जॉर्ब कर लेता है ओल। तो देखिए तेल को ये कितनी आसानी से एब्जॉर्ब कर लिया ना। और इसमें ऑयल डालने में आप कंजूसी मत करिएगा, क्योंकि ये तेल इसमें कुछ ज़्यादा ही लगेगा, तभी ये स्वादिष्ट बनेगा। और फिर हम इसे Fry करने के लिए हम इसमें ऐड करेंगे सॉल्ट। और जब ये Fry जैसा हो जाए तब हम इसमें ऐड करेंगे हल्दी। और हल्दी को कुक करने के लिए हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा पानी, ताकि हल्दी जले ना और हमारे मसाला भी अच्छी तरह से कुक हो। तो फिर इसे हम कवर कर कर तेल छोड़ने तक कुक करेंगे।
देखिए ये कितनी अच्छी तरह से कुक हुआ है। मैं आपको नज़दीक करके दिखाती हूँ, है ना, बहुत अच्छी तरह से ये कुक हुआ हुआ। फिर हम इसमें और भी मसाले ऐड करेंगे। तो अब आई मसालों की बारी। तो इसमें हम ऐड करेंगे जीरा पाउडर, धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और मैंने सारे इंग्रेडिएंट्स का नाम वीडियो के लास्ट में नोट कर दिया है, आप वहाँ से चेक कर लीजिएगा। और इसमें भी हम थोड़ा सा पानी ऐड कर कर इसे कवर कर कुक करेंगे। अगर आप इस तरह से बनाइएगा ना अपने घर पर, तब बच्चे भी इसे मांग मांग कर खाएंगे। ये इतना Testy लगता है ना खाने में कि मैं बता नहीं सकती। तो आप इसे बना कर देखिएगा। अब ये तेल आसानी से छोड़ चुका है। अब हम इसमें कुक करने के लिए इसमें डूबने भर पानी ऐड करेंगे। फिर हम इसमें ऐड करेंगे होममेड गरम मसाला और इसे उबाल आने तक हम कुक करेंगे। अब इसमें उबाल आ गया है। तो देखिए ये कितनी अच्छी तरह से इसमें उबाल आ चुका है और ये सुरन तैयार भी है। मैं आपको चेक करके दिखाती हूँ कि ये कुक हुआ है या नहीं। तो देखिए ये कितनी अच्छी तरह से गल चुका है, है ना, पूरी अच्छी तरह से गला हुआ। ना मैंने इसे Fry किया, ना मैंने इसे उबाला और ना ही मैंने इसे कुकर में कुक किया। तो आप इसे एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा। अब ये रेडी है। मैं गैस को ऑफ कर देती हूँ और मैं इसे एक प्लेट पे निकाल लेती हूँ। तो लीजिए तैयार है गर्मा गर्म ओल की सब्ज़ी। आप इसे ट्राई ज़रूर करिएगा। तो इंग्रेडिएंट्स को नोट कर लीजिए और जो कि इंग्रेडिएंट्स सारे ये हैं। आप इसे रोटी के साथ खाइए, पराठे के साथ खाइए या फिर चावल के साथ खाइए। ये किसी भी चीज़ के साथ खाने में बहुत ही यम्मी लगता है। I hope आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो। अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ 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 इसे एक लाइक और अपने फ्रेंड फैमिली में शेयर ज़रूर करें। और अगर आप फर्स्ट बार मेरे चैनल पर आए हैं तो मेरे चैनल को SABSCRIBE करना तो बिल्कुल भी मत भूलिए, क्योंकि मैं इसी तरह की कम बजट में बनने वाली नई नई रेसिपी आप लोगों के लिए हमेशा लाती रहती हूँ अपने इसी चैनल GharKaZaikaWithKhushbu में।
देखने में ये लग रहा है ना बहुत ही सुंदर, क्योंकि GharKaZaikaWithKhushbu में जो दिखता है वही पकता है। तो फिर मिलते हैं इसी तरह की कम बजट में बनने वाली रेसिपी के साथ। जब तक खुश रहिए, खुशियाँ बांटते रहिए और आसपास सफाई बनाए रखिए और मुझे सपोर्ट करते रहिए। Please please please.